हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज जिस भर्ती के बारे में बात करने वाली हूँ वो Forest Guard के पदों पर काफ़ी बढ़िया पदों पर भर्ती निकाली गई है। कौन-कौन से कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे, इस भर्ती में आपकी कितनी एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है, इस भर्ती में कितनी आपकी एज मांगी गई है, कैसे फॉर्म को फिल करना होगा, किस राज्य और जिले के कैंडिडेट फॉर्म फिल कर पाएंगे, सारी जानकारी आप सभी को इस वीडियो में दी जाएगी। दोस्तों, बस वीडियो को आप टोटल कंप्लीट देखते रहिएगा, तभी सभी क्वेश्चन के डाउट आपके क्लियर हो पाएंगे। बिना टाइम गवाए चलिए दोस्तों, इस भर्ती की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, इस पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो जारी किया गया है वहाँ पे आपको लेके चलते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप सभी को हम इस भर्ती की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, जो इस भर्ती की ऑफिशियल वेबसाइट पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया गया है, वहाँ पे आप सभी को लेके आ चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों पोस्ट नेम के बारे में बात करेंगे तो आपको बता दें Forest Guard पुलिस के पदों पर यह भर्ती निकाली गई है। टोटल पोस्टें यहाँ पे आप देख पा रहे हो इक्कीस हज़ार सात सौ पचास पदों पर भर्तियाँ निकाली गई हैं। दोस्तों ऑर्गेनाइजेशन नेम आपको पता ही होगा, जो कि Forest Guard के पदों पर यह भर्ती निकाली गई है। अप्लाई मोड यहाँ पे ऑनलाइन माध्यम से इस फॉर्म को आवेदन भी आप कर पाएंगे। Who can apply, यहाँ पे ऑल इंडिया के सारे कैंडिडेट वो भी किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो सिंपल और सिंपल बारहवीं के पास कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। जेंडर के बारे में बता दिया जाए तो यहाँ पे मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे, यानी कि इस भर्ती में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें महिला और पुरुष दोनों कैंडिडेट ही आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म फीस के बारे में बात कर ली जाए तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि जनरल ओबीसी कैंडिडेट किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए सौ रुपये फ़ीस लगने वाली है। S C S T candidate के लिए भी बिल्कुल भी फ़ीस नहीं लगेगी। और यहाँ पे आप सभी को बता दिया जाए कि जो फीमेल कैंडिडेट हैं उनके लिए भी बिल्कुल फ़ीस नहीं ली जाएगी दोस्तों। और जो यहाँ पे रिजर्व कैटेगरी के मेल के कैंडिडेट हैं उनकी भी फ़ीस नहीं लगेगी। पेमेंट मोड कैसे, यानी कि पेमेंट आपको कैसे जमा करना होगा, तो ऑनलाइन माध्यम से बिल्कुल पेमेंट को आप जमा कर पाएंगे, जो कि credit card, debit card, net banking के माध्यम से आप पेमेंट को भी जमा कर पाएंगे। इस भर्ती की एज लिमिट के बारे में बात करेंगे तो मिनिमम एज यहाँ पे सत्रह वर्ष और मैक्सिमम एज पच्चीस वर्ष के बीच के कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे। एज में छूट भी आप सभी को दी जाएगी, जो कि दोस्तों यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में आप चेक कर पा रहे होंगे। ओबीसी कैंडिडेट को तीन वर्ष का छूट और एससी एसटी कैंडिडेट को पाँच वर्ष का छूट दिया जाएगा। इस भर्ती की एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करेंगे तो आपको बता दिया जाए एनी स्टेट यानी कि किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं तो उनके लिए सिंपल और सिंपल बारहवीं के पास भी कैंडिडेट इस फॉर्म को आवेदन कर पाएंगे। और यहाँ पे बारहवीं के पास कैंडिडेट आवेदन कर पाएंगे, कम से कम हर सब्जेक्ट में पैंतीस परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। इस भर्ती की सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लिया जाए तो आपको बता दिया जाए यहाँ पे शॉर्ट लिस्ट यानी कि कैंडिडेटों का शॉर्ट लिस्ट होगा और यहाँ पर रिटन एग्जाम, यहाँ पे लिखित परीक्षा आपकी होने वाली है। पीएफटी यानी कि फिजिकल फिटनेस टेस्ट भी आप सभी का होगा, लास्ट में फाइनल मेरिट भी दी जाएगी।
और दोस्तों यहाँ पे फिजिकल एलिजिबिलिटी डिटेल्स के बारे में बात कर लिया जाए तो सबसे पहले हाइट के बारे में, तो हाइट यहाँ पे एक सौ छाछठ सेंटीमीटर की होनी चाहिए। चेस्ट यहाँ पे 72 से लेकर 77 के बीच में चेस्ट आपका होना चाहिए। यहाँ पे हाई जंप के बारे में बात कर ली जाए तो चार फीट इनको हाई जंप करनी होगी। और सीनअप यहाँ पे आप सभी को बता दिया जाए तो मिनिमम आठ आपको करने होंगे।
यहाँ पर रनिंग टेस्ट के बारे में बात करेंगे तो आपको बता दें यहाँ पे मेल कैंडिडेट के लिए जो रनिंग निर्धारित की गई है वो 1600 मीटर की रनिंग बिल्कुल छः मिनट तीस सेकंड में कंप्लीट करनी होगी। और यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट के लिए जो रनिंग निर्धारित की गई है वो 1600 मीटर बिल्कुल आठ मिनट में कंप्लीट करना होगा। एग्जाम पैटर्न के बारे में बात कर लिया जाए तो आपको बता दिया जाए यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो कि नोटिफिकेशन में आप चेक कर पा रहे होंगे। तो यहाँ पे सौ क्वेश्चन आपके होने वाले हैं दोस्तों। और यहाँ पे मिनिमम आपके जो क्वेश्चन है वो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे सौ, यहाँ पे साठ मिनट की, यहाँ पे आपके साठ मिनट में क्वेश्चन आपके सौ कंप्लीट करने होंगे। यहाँ पे दो पेपर आपके होंगे दोस्तों, आप सभी को बता दिया जाए कि इस फॉर्म को कैसे आवेदन करना होगा तो आपको ऑनलाइन माध्यम से इस फॉर्म को आवेदन करना होगा। यहाँ पे आप सभी को बता दिया जाए कि क्या क्या दस्तावेज आपने, आपके लगने वाले हैं। तो photo and signature light colour background photo आपके पास होना चाहिए। एजुकेशन सर्टिफिकेट वो भी कक्षा बारहवीं पास की मार्कशीट आपके पास होनी चाहिए। और आप सभी को बता दें कोई भी आईडी कार्ड आपके पास होना चाहिए, यानी कि जो आईडी कार्ड, आधार कार्ड भी होना चाहिए। आधार कार्ड अगर नहीं है तो कोई दूसरा डॉक्यूमेंट लगा के इस फॉर्म को प्रूफ यानी कि आवेदन आप कर पाएंगे। इस भर्ती की स्टार्टिंग डेट के बारे में बात कर ली जाए तो इकतीस जुलाई 2023 है। रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ग्यारह अगस्त 2023 से पेमेंट जमा करने की लास्ट तारीख वही है जो कि ग्यारह अगस्त 2023 निर्धारित की गई है। एडमिट कार्ड एग्जाम डेट की जानकारी अभी तक कुछ भी नहीं निर्धारित की गई है। जैसे ही कुछ भी जानकारी निर्धारित कर दी जाएगी वैसे ही हम आप सभी को वीडियो के माध्यम से सबसे पहले बताएंगे। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आप सभी को पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। जो भी चैनल पर नए कैंडिडेट हैं चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लें। जितना हो सके अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिए। और जहाँ कहीं भी इस भर्ती में कुछ भी ना समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, हम आप सभी को रिप्लाई करके ज़रूर बताएंगे। और दोस्तों आप किस राज्य और ज़िले से बिलोंग करते हैं, अपने राज्य और ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिए, ताकि आपके राज्य और ज़िले से कोई भी नया नोटिफिकेशन, कोई नई भर्ती निकल के आएगी तो हम आप सभी को वीडियो के माध्यम सबसे पहले बता सकें। आज के लिए बस इतना ही, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।